अब हम प्लॉटिंग सीखेंगे ओनली यूजिंग seaborn library और एक नई नोटबुक बनाऊंगा और इस नोटबुक के कोड जो है आपको अवेलेबल कर दिया जाएगा। बट वी विल सी कि कित-, कितनी किस्म के हम seaborn के थ्रू प्लॉट बना सकते हैं और कौन-कौन सी टिप्स एंड ट्रिक्स उसमें इन्वॉल्व होती हैं। यहाँ पे अपने आपके सामने स्क्रीन आ रही होगी। मैंने सबसे पहले एक नई नोटबुक बनाई जिसका नाम रखा plotting seaborn library here, ठीक है, seaborn dot I P Y N B. करने के बाद यहाँ पे मैं लिखता हूँ जी सिंपली एज यूजुअल, मैं यहाँ पे लिखता हूँ seaborn एंड प्लॉटिंग लिख दिया। और अब हम seaborn से प्लॉटिंग करते हैं और उसको करने के लिए मैं यहाँ से अपना पहले कर्नल चूज़ करता हूँ जिसके ऊपर मैंने ये इंस्टॉलेशन की हुई है। And now we will be start importing the libraries, import libraries. और कौन-कौन सी लाइब्रेरीज इंपोर्ट करनी है, import pandas as P D, import NumPy as N P, import seaborn as S N S. और इसके साथ हम एक और करते हैं, import matplotlib dot pyplot as P L T. ये चार लाइब्रेरीज हमने जो है ये इंपोर्ट कर लेनी है। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, if the green ticks show is here like this, तो ये हमारे पास, अ, लोड हो चुकी है। अब अगला काम हमने क्या करना है, यहाँ पे हमने अब नया प्लॉट्स बनाने स्टार्ट करने हैं। सबसे पहले आपको मैं चार चीज़ें बता देता हूँ जो ज़रूरी होती हैं प्लॉटिंग के लिए इन seaborn। सबसे पहला तो होना चाहिए आपका, अ, डेटा। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ इंपॉर्टेंट थिंग्स फॉर प्लॉटिंग, और ये ग्रामर ऑफ ग्राफिक्स के रूल्स के मुताबिक है। अगर किसी को नहीं पता तो मैं इस वजह से बता रहा हूँ कि आपको पता हो। सबसे पहली चीज़ according to grammar of graphics, सबसे पहली चीज़ जो आपने करनी है, सबसे पहली है जनाब आपका डेटा, ठीक है, वो आप डीएफ की फॉर्म में लें या किसी भी फॉर्म में लें। दूसरी चीज़ आपकी होगी टाइप ऑफ प्लॉट, ठीक है। फिर तीसरी चीज़ आपके पास हो जाएगी एक्स एक्सिस, चौथी चीज़ हो जाएगी वाई एक्सिस, राइट। और अगर आपने ग्रुपिंग करनी है तो आप ग्रुपिंग के लिए, ग्रुपिंग अगर हम seaborn की बात करें तो ह्यू या डिफरेंट जगहों पे कलर होता है वो, तो grouping based on cat variable, categorical variable की बेस पे आप ग्रुपिंग कर देते हैं, कैटेगोरिकल, ठीक है, ये हमारे पास आ जाता है। इसके बाद अगली इंपॉर्टेंट चीज़ है साइज ऑफ द प्लॉट जो हमने देखना है। Seventh one is colour palettes, कि कलर पैलेट कौन सी यूज़ करनी है हमने, कलर्स कौन से यूज़ करने हैं, ठीक है।
देन हमारे पास आता है style of the plot at the end, इसको और भी उजागर करने के लिए। और उसके बाद last but not the least, जारी बात है टाइप ऑफ प्लॉट जो है ये बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है on the data set. And पे हमारा आता है हाउ डू यू इंटरप्रेट। तो ये नाइन पॉइंट्स जो हैं ये आपको अगर याद रहेंगे, जिसमें डेटा है, टाइप ऑफ प्लॉट है, वाई एक्सिस है, एक्स एक्सिस है, हमारे पास ग्रुपिंग है, साइज ऑफ द प्लॉट है, कलर पैलेट्स हैं, एंड हमारे पास हाउ डू यू इंटरप्रेट, ये चीज़ आ जाती है। ठीक है, अब अगली बात करते हैं कि, अ, जो चीज़ हम यहाँ पे प्लॉट करते हैं उसको सबसे पहले हम कैसे लेके आते हैं। ऑब्वियसली हम पॉइंट बाय पॉइंट चलेंगे। सबसे पहले हमें चाहिए डेटा, तो यहाँ पे डेटा लेते हैं। डेटा कैसे करना है हमने, मैं यहाँ पे seaborn से डेटा ले आता हूँ, S N S dot load data set, और टाइटैनिक का डेटा ले आते हैं। मैं यहाँ पे लिखता हूँ टाइटैनिक, ठीक है, तो ये मेरे पास टाइटैनिक का डेटा आ गया। अब मुझे पता है कि मैंने पहले ही चूज़ करना है कि कौन सा प्लॉट टाइप बनानी है, लेकिन उससे भी पहले मुझे पता होना चाहिए कि इन्फो के अंदर जाके कॉलम्स कौन-कौन से हैं मेरे पास। सॉरी, मेरे पास जो कॉलम्स हैं वो ये हैं, ठीक है, survived, P class, sex, age और उसकी टाइप मेरे पास आ रही है, ठीक है। तो सबसे पहली बात है मुझे पता होना चाहिए एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पे क्या रखना है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहीं से चूज़ कर लेता हूँ कि एक्स एक्सिस पे मेरे पास एज आए, वाई एक्सिस पे मेरे पास फेयर आए, ठीक है, तो उसके लिए प्लॉट टाइप डिफरेंट होगी, जैसे मैंने आपको उस दिन बताया था पिछले लेक्चर के अंदर भी। तो पिछले लेक्चर्स को अगर आपको गौर से पता है तो आपको पता होना चाहिए कि कौन सी प्लॉट टाइप किस किस प्लॉट के लिए, अ, ज़रूरी है और कौन-कौन सी चीज़ें हमें मेनली चाहिए होती है। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ, सबसे पहले बनाते हैं स्कैटर प्लॉट। इसके लिए हमने क्या करना है, सबसे पहले बनाना है S N S dot scatter plot. तो हमने टाइप बता दी। टाइप बताने के बाद हम अगला काम करेंगे data is equal to D F, ये हमारा डेटा हो गया। फिर हमने देना है एक्स और Y axis, X is equal to, यहाँ पे हम स्ट्रिंग के अंदर लिखेंगे नेम ऑफ वेरिएबल, फिर वाई आ जाएगा, फिर नेम ऑफ वेरिएबल। तो हम इस तरीके से अपना एक्स वाई और डेटा दे देते हैं। जैसे मैं इसको रन करूंगा आपके सामने seaborn का प्लॉट आ जाएगा। This is how you create a scatter plot. लेकिन मैंने आपको फिर बताया था कि यहाँ पे हम ग्रुपिंग भी कर सकते हैं based on the categorical variable. और अगर मैं चाहूँ कि हु या क्लास की बेस पे मैं इसको वेरिएबल को ग्रुप करूं तो मैं यहाँ पे ह्यू लिख के इज इक्वल टू कोई भी कैटेगोरिकल वेरिएबल दे दूंगा। मैं सेक्स का दे देता हूँ, यहाँ पे कंट्रोल एंटर दबाता हूँ तो मेरे पास ये डिफरेंट प्लॉट आ जाएगा, यानी कि ग्रुपिंग हो गई है मेरे पास एज की और फेयर की बेस पे। तो स्कैटर प्लॉट दो न्यूमेरिक वेरिएबल्स के दरमियान बनता है और इस तरीके से आप इसकी ग्रुपिंग कर सकते हैं। लेकिन मैं यहीं पे आपको बताता हूँ कि स्कैटर प्लॉट बना तो हमने लिया, इसके पहले भी हम जो साइज़ है स्कैटर प्लॉट का, स्कैटर प्लॉट साइज़ और फिगर साइज़ इसको बोलते हैं कि साइज़ क्या रखना है प्लॉट का। तो उसके लिए हम पी एल टी यानी कि मैट प्लॉट लिब की कमांड यूज़ करते हैं, फिगर लिखते हैं साथ और फिग साइज़ देते हैं बारह बाई आठ। ये इंचेस में होता है या आप पिक्सल्स के अंदर होता है। इससे क्या होता है, ये रेशो होती है। आप नीचे वाला प्लॉट ज़रा गौर से देखिएगा। अब मैं इसको दोबारा से इस प्लॉट की बेस पे इस कोड को मैं कॉपी करता हूँ, ठीक है, और मैं साइज़ जो है ना वो नीचे वाले में बताता हूँ, लाइक दिस वन। अब आप देखिएगा मैं इसको रन करता हूँ, आप देखें दोनों प्लॉट्स के साइज़ में फ़र्क। अगर आप गौर करें ये प्लॉट आधा है और ये प्लॉट पूरा है, तो आप अपनी मर्जी से हाइट ओवर विड्थ जो है, विड्थ ओवर हाइट जो है वो दे सकते हैं। अगर मैं कहूँ कि यार यहाँ पे मैंने रखना है अठारह बाई आठ, प्लॉट और चौड़ा हो गया, ठीक है, लेकिन it comes at the cost of more space. तो आपने पहले अंदाज़ा लगाना है कि आपके पेज का साइज़ कितना है। अब यहाँ पे एक छोटी सी असाइनमेंट है, ए फोर पेज साइज़ कितना होता है उसकी रेशो देखनी है, और वो usually ten over ten by seven something होती है, तो मैं टेन बाई एट रखता हूँ इसे। तो ये मेरा प्लॉट जो है ये तकरीबन तकरीबन मेरा ए फोर पेज पे फिट आएगा। So I should have an idea कि मैंने जब रिपोर्ट बनानी है कैसे बनानी है। स्लाइड का साइड हो, साइज़ होता है सिक्सटीन बाई नाइन रेशो का, तो मैं यहाँ पे अगर सिक्सटीन बाई नाइन रख लेता हूँ, so it will be having a this kind of plot जिसके आप वीडियो साइज़ या आपकी स्लाइड का साइज़ होता है। तो फिगर साइज़ आपने खुद से मैनेज करना होता है, ठीक है। यहाँ तक आपको बात क्लियर होगी होगी। जो अगला काम है हमारा फिगर साइज़ के बाद, अगर मैं इसको बिल्कुल ही एट बाय फोर कर लेता हूँ, देन यू विल सी कि ये बिल्कुल छोटा सा प्लॉट बन गया, लेकिन सेम वही चॉइस रही है, ठीक है। यहाँ पे हंड्रेड्स में वैल्यूज़ ना लिखिएगा, क्यों? उसकी रीज़न ये है वरना आपकी मशीन स्लो हो जाएगी। सो द नेक्स्ट पार्ट जो मैंने साइज़ के बाद आपको बताया था, that is colour palette of the plot, के कलर्स कैसे रखने हैं। तो यहाँ पे आप इसी प्लॉट के अंदर मैं इसको कॉपी करता हूँ, सॉरी कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। अब मैं यहाँ पे इसके कलर्स भी खुद से बता सकता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे कहता हूँ change the colours. Change the colours लिखने के बाद आपके पास डिफरेंट किस्म की ऑप्शंस आ जाएंगी कि आपने किस तरीके से अपने जो, uh, change the scatter point colours, आप किस तरीके से कौन कौन से कलर्स चाहते हैं। पहला तो ये है कि अगर आप ह्यू जो है आपके पास है सेक्स आई हुई, ठीक है, मतलब सेक्स की बेस पे यानी कि मेल और फीमेल की बेस पे आपके कलर्स हैं, something like this. Now you want to change these two colours. अगर मेरे पास दोनों ना होते तो मैं यहाँ पे सिंपली कलर लिखता और इक्वल टू मैं इसे कर देता रेड कलर या कोई भी कलर, तो ये रेड आ जाता, ब्लू आ जाता, पिंक आ जाता। लेकिन जब आप एडवांस स्टेज पे जाते हैं तो मैं चाहता हूँ कि यार ये ना ह्यू की बेस पे कलर चेंज हो, और इसको अगर मैं रख लेता हूँ फॉर एग्जांपल सेक्स के अंदर, यानी कि मेल वर्सेस फीमेल, तो ये दो कलर मैंने चेंज करने हैं मेल और फीमेल के, ठीक है। तो इसके दो तीन तरीके हैं। पहला तो ये है कि आप यहाँ से इस कोड को सिलेक्ट करें, अगर आपके पास गिटहब कोपायलट है राइट क्लिक करें, कोपायलट में जाने के बाद आप यहाँ पे स्टार्ट कोड चैट करें, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ change the colours of each scatter plot, uh, scatter point type based on sex column. तो ये आप चैट जीपीटी या जीपीटी एल्गोरिथम जो गिटहब कोपायलट के अंदर ऑलरेडी काम कर रहा है, आप उसकी बेस पे इनके कलर्स चेंज कर सकते हैं। और अदरवाइज आप यहीं से इसको कॉपी करें और यहाँ से चले जाएं आप से फॉर एग्जांपल पोए डॉट कॉम पे, यहाँ पे मैं इसको क्लीन करता हूँ, यहीं पे मैं लिखता हूँ how can I add manual colours for each hue. तो आप जैसे यहाँ पे देंगे तो ये आपको आंसर देना स्टार्ट कर देगा कि आप मैनुअल कलर कैसे बना सकते हैं, एग्जाम्पल उसकी क्या है और किस तरीके से आप वो कलर जो हैं वो दे सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे उन्होंने जो मुझे बताया वो कहते हैं अपनी कलर पैलेट खुद से डिफाइन कर लो, यानी कि समथिंग लाइक दिस। और यहाँ पे जो मेरे पास आंसर आया it's, it's something like this, यानी कि पैलेट आप डिफाइन करें, ठीक है, और मेल की जो पैलेट है उसका कलर बता दें डिक्शनरी में, फीमेल की पैलेट का कलर यहाँ पे बता दें। यानी कि आपकी दो वैल्यूज़ है ना कैटेगरीज में, तो आपको पहले से पता हो, आप उसका पैलेट बना लें। पैलेट का मतलब है कलर के काउंट, कितना कलर्स आपने रखने हैं। सेक्स का ह्यू लगाएं और यहाँ पे palette is equal to palette कर दें। Let's run this, run this, why isn't working, now it's working, okay. तो यहाँ पे आप चेक करें ये रेड और ब्लू हो गया। अगर मैं यहाँ पे ग्रीन और ब्लू करना चाहता हूँ, I can also do that, ठीक है। जो मुझे यहाँ पे पोए डॉट कॉम ने बताया वो भी यही बताया था, अपनी कलर पैलेट बना लो और यहाँ पे पैलेट ऐड कर दो। लेकिन आप चेक करें गिटहब कोपायलट ने वहीं पे मुझे थोड़ी सी एडिशन बता दी, ठीक है। यहाँ तक आपको क्लियर होगी बात। अब इसी के अंदर अगर आपने लेबल्स ऐड करने हैं तो you can add labels. For example, अ, यहाँ पे मैं लिखता हूँ लेबल्स, सिंपली मैं यहाँ पे एक्स, अ, लैब एज, यहाँ पे आ जाएंगे Y lab is equal to fair, और P L T dot X lab X lab के इक्वल रख दें, P L T dot Y lab Y lab के। तो आपको क्या है, जब आप बार बार प्लॉट बनाएंगे ना इस कैटेगरी के थ्रू, आपको सिर्फ यहीं पे चेंज करनी पड़ेगी, ठीक है। Otherwise you can do something like this, इसके अंदर लिखना स्टार्ट कर दें एज और फेयर, ठीक है, तो ये हो गए इनके। और P L T dot title अगर आप लिखना चाहते हैं तो आप बेसिकली पूरे का पूरा scatter plot of age versus यहाँ पे दे देंगे। मैं इसको रन करता हूँ, लुक ये आ गया हमारा टाइटल, ये आ गया फेयर और ये हो गया एज। ठीक है, ये तो हो गया सिंपल सा तरीका। अब हमने इसको सेव करना है। प्लॉट को सेव करने के कई तरीक़ेकार होते हैं, but I would give you one solid way कि किस तरह सेव करना है और कौन सी प्लॉट टाइप सेव करने के बाद बिल्कुल बेस्ट होती है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जब आप प्लॉट को सेव करें, saving a plot, keep in mind कि रेजोल्यूशन हमेशा 300 DPI हो, डॉट्स पर इंच। अगर आप 600 रखते हैं तो वो बहुत ही हैवी हो जाएगा, तो वो भी आप रख सकते हैं ड्यूरिंग सम पब्लिकेशन या बहुत ही बड़ी स्क्रीन पे अगर आपने प्लॉट शो करवाना है तो डॉट्स पर इंच का मतलब होता है रेजोल्यूशन ऑफ द प्लॉट के एक पिक्सल के अंदर कितने डॉट्स आ रहे हैं या एक इंच के अंदर कितने पिक्सल्स आ रहे हैं। So we have to think about in in a way कि ज़्यादा होंगे नंबर तो उतनी अच्छी क्वालिटी होगी। यूजुअली लोग 150-20 का रखते हैं DPI। So saving a plot जब हम करते हैं तो उसके अंदर आप कई चीज़ों को मैनेज करते हैं और always save into PNG file. Let's do it. आपने P L T dot save fig लिखना है यहाँ पे, ठीक है, इस तरीके से, और इसके बाद आपने अपने प्लॉट का नाम देना है। ये वाला प्लॉट का नाम है और ये वाली इसकी एक्सटेंशन है। तो प्लॉट का नाम प्लस एक्सटेंशन देना ज़रूरी है। अगर आप प्लॉट की एक्सटेंशन नहीं देंगे तो आपका प्लॉट बिल्कुल भी ठीक नहीं बनेगा, यानी कि एरर आ जाएंगी। और जैसे आप एक्सटेंशन देते हैं प्लॉट की तो आपके पास स्कैटर प्लॉट का नाम आ गया, पीएनजी आ गई और आगे DPI is equal to 300 आपने कर दिया। इसके बाद आपका प्लॉट ऊपर जैसा भी बना है आप यहीं पे विड्थ और हाइट भी दे सकते हैं, ठीक है। आप अपनी मर्जी से यहाँ पे विड्थ और हाइट भी दे सकते हैं और बीबी बॉक्स पर, अ, जो इंचेस है उसको टाइट भी रख सकते हैं, यानी कि जितनी मैंने बोला है उतनी हमारे पास विड्थ एंड हाइट आए। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे लिखता हूँ width is equal to 8, height by 4, ठीक है। सो 300 में आठ बाई चार का प्लॉट मैं बना रहा हूँ, ये जो मैंने ऊपर साइज़ दिया था। तो अक्सर औकात अगर आपने साइज़ पहले नहीं रखा तो आपको अंदाज़ा नहीं होता, तो आप यहाँ पे सेव करते हुए लगा देते हैं, ठीक है। अब क्योंकि ये वाला प्लॉट जो है मैंने सिर्फ नाम दिया है तो ये यहीं पे सेव हो जाएगा, इसी जगह पे सेव हो जाएगा। इफ़ आई शो यू, ये या वाला, ये वाला प्लॉट है, मैं इसे रन करता हूँ, ये प्रिंट हुआ और यहीं पे इसने सेव हो जाना है। But there is something wrong, figure canvas print और मैं गोना एक्सपेक्ट विड्थ, ओके, तो ये साइज जो है इसको मैं ज़रा रिमूव करता हूँ, it might be some changes, now it's fine. तो ये स्कैटर प्लॉट मेरे पास यहाँ पे आ गया और आप इसकी क्वालिटी चेक कीजिएगा क्योंकि मैंने 300 रखी है, मैं इसको जितना मर्जी जूम करता जाऊँ क्वालिटी फटने नहीं वाली, ठीक है। एक तो ये चीज़ होगी, आप यही प्लॉट को इस तरीके से सेव कर सकते हैं। बाय द वे साइजेस भी आप लगा सकते हैं विद डिफरेंट साइजेस, लेकिन अगर आपने सेम प्लॉट को एस वी जी यानी कि वेक्टर फाइल के अंदर सेव करना है, saving a plot in vector file such as S V G files, तो आप वो भी कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए अक्सर औकात आपकी जो प्लॉट टाइप है वो आपको डिफरेंट इंजन रिक्वायर करती है। लेकिन ये मेरे पास चल पड़ा है, दैट्स गुड। मैंने यहाँ पे एस वी जी की फाइल भी बना ली है। ये देखें, ये दो फाइल्स मेरे पास बनी है। ये एस वी जी की फाइल है और एस वी जी फाइल को इंपोर्ट करके देखने के लिए हमें एक्सटेंशन करनी पड़ेगी। मैं यहाँ पे एस वी जी व्यूवर लिखता हूँ, होपफुली समथिंग, uh, कम्स अप, वरना आपको एस वी जी फाइल जो है ये बेसिकली अडोबी के अंदर चल पड़ती है। ये आइकन्स जो होते हैं ना एस वी जी के, वेक्टर फाइल्स होती हैं जिसको जितना मर्जी जूम इन करते जाएं वो असल में कोड होता है एक। तो वो कोई भी फाइल जो है उसको व्यू करने के लिए आप उस पर राइट क्लिक करके उसे जब व्यू करते हैं then you can actually have a look into the that S V G file. तो ये जो मेरे पास एस वी जी फाइल बनी है, uh, हियर, मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ये कोड आ जाता है और बिलीव मी ये मैंने सिर्फ क्लिक किया है, ये जो मेरे पास एक्सटेंशन है ये ऑटोमेटिकली उसे व्यू भी कर रही है। And now you can have a look, ये जो फाइल मेरे पास आ रही है इसको मैं जितना मर्जी जूम इन कर लूँ, जूम आउट कर लूँ, दिस विल रिमेन सेम। और सेकंड इसका मज़ा ये होता है कि आप अगर इसको अडोबी फोटोशॉप, इलस्ट्रेटर या इंकस्केप जैसे सॉफ्टवेयर से अपलोड करते हैं तो you can change the titles, names by yourself, तो आपको कोई इतना मसला नहीं बनता, ठीक है। तो एस वी जी फाइल्स भी आप सेव कर सकते हैं। अब मैंने ये वाली फाइल्स किसी और फोल्डर में सेव करनी है तो मैं सिंपली यहाँ पे डॉट लगा के यहाँ पे outputs slash plots slash scatter plot, तो मैं अपना पाथ भी दे सकता हूँ। ये पाथ है जो मैं यहाँ पे दे रहा हूँ, आप अपनी मर्जी से अपने पाथ देंगे। मैं इसको यहाँ से रन करता हूँ, आप चेक कीजिएगा ये प्लॉट्स की फाइल्स है ना, इसी के अंदर ये वाली प्लॉट्स बन जाएंगे मेरे पास, स्कैटर प्लॉट एस वी जी और स्कैटर प्लॉट मैं यहाँ पे जी जी लिख देता हूँ ताकि मुझे याद रहे कि ये मैंने अभी बनाई है। मैं इसको रन करता हूँ, यू विल सी कि ये वाले प्लॉट्स जो हैं मेरे पास आउटपुट्स के अंदर, प्लॉट्स के अंदर ये जी जी की फाइल यहाँ पे बन गई है, तो एक ये और एक ये, ठीक है। So you can always work on these kind of plots और ये सारे के सारे प्लॉट्स जो हैं आपके पास इस तरीके से सेव होते जाएंगे। मैं इन दोनों को यहाँ से रिमूव करता हूँ क्योंकि सारी बात है इन दोनों का मेरे पास एज सच कोई काम नहीं है और मैं नहीं चाहता जहाँ पे कोड आ रहे हैं वहीं पे मेरे प्लॉट्स भी आएँ। So I will just remove them. Okay, ये यहाँ से रिमूव हो गई है, दैट्स फाइन। तो इस तरीके से आप ये वाली फाइल को सेव कर सकते हैं। एस वी जी भी मैंने आपको बता दिया, पी एन जी भी बता दिया। अब अगला काम हम देखेंगे जो हमारे पास इंपॉर्टेंट है। अगर मैं ऊपर जाऊं, कलर पैलेट में बता दी स्टाइल ऑफ द प्लॉट, तो आप स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं अपने प्लॉट का, ठीक है। तो मैं यहीं से दोबारा से स्टाइल ऑफ अ प्लॉट, यहाँ पे S N S dot style set style, और यहीं से आपको डिफरेंट किस्म के स्टाइल मिलेंगे। फॉर एग्जांपल मैं वाइट ग्रिड स्टाइल रखता हूँ, और ये मुझे कैसे पता चलेगा कि एस एन एस में कौन-कौन से स्टाइल्स हैं, उसके लिए आपको लाइब्रेरी पे जाना पड़ेगा, S N S dot set style, मैं सिंपली यही लिख देता हूँ तो मेरे पास ये सेट स्टाइल की डॉक्यूमेंटेशन डायरेक्टली ओपन हो जाएगी गूगल से और आपको डिफरेंट किस्म के स्टाइल्स जो हैं एस एन एस की लाइब्रेरी में नज़र आ जाएंगे। यानी कि अगर मैं वाइट ग्रिड लिखता हूँ तो कुछ इस तरीके से प्लॉट बनेगा, अगर मैं डार्क ग्रिड लिखता हूँ तो इस तरीके से बनेगा, ठीक है। और इसी तरीके से मेरे पास यहाँ पे डिफरेंट किस्म के स्टाइल्स हैं, थीम्स भी हैं। अगर मैं थीम्स पे जाऊँ तो ये आप थीम्स भी अपनी लगा सकते हैं कि मैंने कौन सी थीम्स रखनी है। तो सेट थीम्स हो या सेट स्टाइल हो, इट्स अप टू यू। तो मैं यहाँ पे सेट थीम करके देखूँ, अगर सेट थीम, तो मेरे पास डिफरेंट किस्म की ऑप्शन आएगी। मैं डार्क ग्रिड रख लेता हूँ। अब मैं प्लॉट का कोड यहाँ पे सेव करता हूँ, जो मैंने प्लॉट बनाना है ना, ये वाला। मैं सिंपली इसी प्लॉट को, ये जो मैंने ऊपर कोड लिखा था, कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। We have the same plot, लेकिन अगर आप चेंज चीज़ चेक करें, यहाँ पे हमारे पास ये प्लॉट जो है वाइट ग्रिड में आ रहा था, ये डार्क ग्रिड में आ रहा है, ठीक है। तो ग्रिड पीछे चेंज हो चुका है। और इस तरीके से आप ये थीम जो है इसके अंदर ही स्टाइल को चेंज कर सकते हैं, बजाय इसके कि आप सेपरेट चीज़ें चेंज करें। तो थीम के अंदर क्या चीज़ है, स्टाइल है। स्टाइल के साथ साथ आप मल्टीपल डिफरेंट ऑप्शंस जो हैं वो भी लिख सकते हैं। अगर आप गौर करें, स्टाइल है हमारे पास, पैलेट आप अपनी देख सकते हैं, फॉन्ट दे सकते हैं, ये, ये जो वैल्यूज़ आ रही हैं। फिर मैं यहाँ पे अगर फॉन्ट स्टाइल अपना रखूँगा तो वो आ जाएगा, otherwise I can give different font. Font scale आ सकता है, इंटीजर में स्केल होना है, कलर कोड्स हम दे सकते हैं, बुलियन दे सकते हैं। There are many other options जो यहाँ पे आप पैरामीटर्स के अंदर, प्लॉट के अंदर देख सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे लिखूँ फॉन्ट, तो स्केल 1.5 कर देते हैं। फॉन्ट स्केल 1.5 किया तो आप चेक करें ये scatter plot of age versus fare ये बढ़ गया। मैं दोबारा से इसको करता हूँ 5, चेक कीजिएगा, हाँ जी, फॉन्ट कहाँ से कहाँ पहुँच गया। यूजुअली आप 1.5 तक ही रखते हैं या 1 तक रखते हैं, चेक करें। अगर मैं 0.3 करता हूँ तो वो बिल्कुल ही मुन्ना सा हो गया, ये फॉन्ट चेंज हो रहा है। तो you can actually change this font as well according to your needs. अक्सर औकात आपके पास ये छोटे-छोटे कीज़ आ जाती हैं और आप इसका फॉन्ट चेंज करना चाहते हैं, so you can do that right here, ठीक है। मैं इसको रिमूव करता हूँ, ओरिजिनल प्लॉट इस तरीके से आ रहा था, आप इसका फॉन्ट स्केल चेंज कर सकते हैं लाइक दिस, राइट। तो मैं 1.5 रखता हूँ। अच्छा, फॉन्ट स्केल के बाद फॉन्ट अगर इक्वल टू रखें, एरियल रखना चाहें तो ये एरियल फॉन्ट है। यहाँ पे हमारा मशहूर ज़माना कैलिब्री, तो ये कैलिब्री आ गया। टाइम्स न्यू रोमन रखना है वो आ जाएगा। तो एक और हमारा होता है पॉपिंस, पॉपिंस शायद यहाँ पे है कि नहीं, नहीं, फॉन्ट फैमिली नॉट फाउंड। और यही चीज़ मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, अगर आपके सिस्टम के अंदर वो फॉन्ट इंस्टॉल नहीं है तो वो काम नहीं करेगा। So you have to install that font into your system, ठीक है। पॉपिंस होता है, फिर टाइम्स न्यू रोमन है, ये भी नहीं है हमारे पास टाइम्स न्यू रोमन्स, पता नहीं स्पेस के साथ, यस स्पेस के साथ आता है। तो ये फॉन्ट इस तरीके से चेंज होते जाते हैं and you can actually, uh, do a lot of things with this styling. How do you interpret, कैसे इंटरप्रेट करना है। फिर अब आपकी बारी आती है इंटरप्रेट करने की। तो स्कैटर प्लॉट को आप कैसे इंटरप्रेट करेंगे? आप स्कैटर प्लॉट में बताएंगे सिंपली ये हमारा प्लॉट है जिसके अंदर एक्स एक्सिस पे हमारे पास एज है, वाई एक्सिस पे हमारे पास फेयर आ गया, ठीक है। तो पहली दो चीज़ें क्या हैं, मैं यहाँ पे लिखता जाता हूँ, इंटरप्रिटेशन, इंटरप्रिटेशन नंबर वन पॉइंट है जी, we have age of Titanic, uh, we have age of passengers at x-axis and fare at y-axis. ये पहली हमारे पास इंटरप्रिटेशन आ गई। देन हमारे पास सेकंड क्या है, मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट कर लेता हूँ ताकि आपको मैं इंटरप्रेट अच्छे तरीके से करके दिखाऊं। नेक्स्ट हमारे पास है जी the, uh, the scatter plot shows the relationship between age and fare of Titanic passengers, ठीक है, ये हमने लिख दिया। अब अगला काम हमने बताना है, the we further grouped the passengers by their genders such as male, और मैं लिख दूंगा ग्रीन डॉट्स या green green points and female, यहां पे मैं लिख देता हूं रेड पॉइंट्स, ठीक है, डॉट्स या पॉइंट्स जो भी आप लिखना चाहें। स्कैटर प्लॉट है तो उसके अंदर पॉइंट्स होते हैं, पॉइंट्स लिख देता हूँ, राइट। ये हमारे पास मेन आ गई। अब अगली चीज़ हमने क्या बतानी है, देयर इज़ नो रिलेशनशिप, क्योंकि यहाँ पे कोई कर्व हमें ये नहीं बता रही कि नीचे से ऊपर जा रहे हैं, ऊपर से नीचे जा रहे हैं, सो हम आइडिया नहीं लगा सकते कोई भी एज सच अभी के लिए। लेकिन हम ये बता सकते हैं कि जो हाईएस्ट किराया है अराउंड 500, ठीक है, ये वाला जो हम नंबर्स भी काउंट कर सकते हैं कि हाईएस्ट किन्होंने पे किया, यानी कि मैक्सिमम किराया कितना पे किया गया, तो वो किराया जो है वो मेल पैसेंजर्स ने दिया है, ठीक है। Two male passengers gave the highest fare in Titanic, ठीक है।
and they might be travelling first class. ठीक है, माइट भी मैंने क्यों लिखा है, क्योंकि हमने अभी प्लॉट में कंफर्म नहीं किया कि वो ट्रैवल कर रहे हैं कि नहीं। ठीक है, अगर आप इसको, अ, इस प्लॉट को किसी और प्लॉट के साथ बाद में, अ, प्रेजेंट करें देन यू कैन राइट, लेकिन अभी के लिए हमें नहीं पता। ठीक है, हमने माइट भी लगा दिया। ठीक है, फिर हम एक्सट्रीम वैल्यू एक और देखेंगे, ये वाली। ठीक है, इसको हम कहेंगे the oldest person at Titanic is also a male, ठीक है, having 80 years of age as shown in the scatter plot. अब आपने ये बता दिया कि इस स्कैटर प्लॉट में ये चीज़ें हैं, और जब आप ये सब कुछ लिख लेते हैं ना तो आप इस फिगर को एक नंबर देते हैं और आप बताते हैं as shown in scatter plot, या आप बताते हैं एज शोन इन, या आप कहते हैं as shown in figure. For example अगर इसको मैं फिगर 1 कहता हूँ, ठीक है, तो आप इस तरीके से टेक्स्ट में लिखते हैं and this is called an interpretation. अब इस इंटरप्रिटेशन में इस प्लॉट का बताया आपने और लोगों को बताया कि ग्रीन क्या है और रेड क्या है, ये भी बताया कि हमारे पास एज में सबसे हाईएस्ट किसकी है, ये भी बताया कि सबसे हाईएस्ट किराया किसने पे किया। लोएस्ट का हम कुछ नहीं बता सकते क्योंकि we can not see on plot something different going on. यहाँ से यहाँ तक कुछ भी नहीं है। और अगर मैं इसको सेपरेट भी करना चाहूँ तो मैं कह सकता हूँ कि 70 से ऊपर सारे मेल ही थे, अगर आप गौर करें, ठीक है। तो ये भी एक एक्स्ट्रा मेरे पास क्लस्टर आ रहा है जो 70 से ऊपर सारे के सारे ग्रीन है, यहाँ पे रेड है ही कोई नहीं। So I can also say that. यहाँ तक समझ आ गई आपको? तो इस तरीके से आप प्लॉट को इंटरप्रेट करते हैं। अब ये तो हो गया scatter plot. How, what if I want to convert the same plot into a box plot? मैं यहाँ पे बॉक्स प्लॉट लिखता हूँ, आपको मैंने पहले भी बताया, लेकिन जो मेन चीज़ आज हम देख रहे हैं वो होती है आपकी, अ, डेडिकेशन के आप किस तरीके से इन चीज़ों को समझते हैं। डेडिकेशन से मुराद है कि आप इसको इंटरप्रेट कैसे करते हैं। लेट्स सी, तो हम वही सारा का सारा कॉपी किया, यहाँ पे स्कैटर की बजाय मैं लिख देता हूँ बॉक्स प्लॉट, और आपको भी पता है जब मैं इसका बॉक्स प्लॉट बनाऊंगा एज और फेयर का तो ये काफ़ी ज़्यादा बन जाएगा। एक्स पे या वाई पे मुझे कैटेगोरिकल वेरिएबल लेके आना है, तो मैं यहीं पे इसको सेक्स रख देता हूँ एक्स के ऊपर, ताकि वाई पे सिर्फ फेयर का मेरे पास बॉक्स प्लॉट बने, समथिंग लाइक दिस। तो ये मेरे पास एक बॉक्स प्लॉट बन गया उसी स्टाइल में रहते हुए जो मैंने पहले काम किया था, ठीक है। और ये मेल और फीमेल का बॉक्स प्लॉट है। अगर मैं सिर्फ एज का बनाना चाहूँ, मैं यहाँ पे एक सिंपल सी चेंज करूँगा, ये मेरे पास एज का बन गया। तो आपको यहाँ से भी अंदाज़ा हो जाएगा कि ऊपर वाले सारे के सारे मेल्स हैं जो 70 साल से ऊपर हैं, यहाँ पे फीमेल में कोई भी नहीं है वहाँ पे, ठीक है। तो ये जो पॉइंट है ये शो करता है कि सबसे ज़्यादा तादाद बीस से चालीस सा-, आ, बीस से चालीस पाउंड के किराए वालों की है, ठीक है। एंड देन अगर आप सेक्स को और भी चेंज करके आप कह देते हैं क्लास, तो आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं, वेट, ह्यू Let me see the palette dictionary. हाँ, अब आपको एक चीज़ समझ आएगी, क्योंकि हमने पैलेट के अंदर मेल और फीमेल लिखा हुआ है। अब हमें क्या करना है, यहाँ से S N, uh, sorry, D F dot, uh, D F के अंदर जो क्लास है डॉट यूनिक, क्लास की यूनिक वैल्यूज देखनी है जो फर्स्ट सेकंड थर्ड है। Now we have to change this into first, this one into second and add another one saying third, इस तरीके से। तो अब हमारे पास तीन कलर वहां पे हैं और तीन ही क्लास के अंदर वैल्यूज हैं। अगर ये दोनों मैच ना करते हुए मैनुअल पैलेट काम नहीं करेगी। एंड here you go, ये मेरे पास फर्स्ट सेकंड थर्ड क्लास आ गई और ये सब कुछ चल पड़ा। अगर आप गौर करें तो फॉन्ट थोड़ा ज़्यादा ही बड़ा हो गया, तो हम फॉन्ट को यहाँ से निकाल ही देते हैं या इसको मैं पॉइंट फाइव कर देता हूँ। Let's see, zero point five and here you go, ये ज़्यादा छोटा हो गया, ज़ीरो पॉइंट एट ले जाते हैं and here you go. So यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास male female fair scatter plot versus age, और यहाँ पे ये हमारे पास क्लास आ रही है, ठीक है। तो क्लास जो है ये बेसिकली आपको शो कर रही है कि अगर फर्स्ट क्लास है तो ग्रीन है, सेकंड क्लास है तो रेड है, थर्ड क्लास है तो हमारे पास ब्लू आ रहा है। तो रेड ग्रीन ब्लू ये तीन प्राइमरी कलर्स होते हैं जिनको मिला के आप एक प्लॉट बनाते हैं। अगर, अगर आप गौर करें तो आठ बाय चार की बजाय अगर आप दस बाय छः करते हैं या बारह बाय छः करते हैं, then it will be something like this, और अब प्लॉट आपका खुल्लम खुल्ला आ रहा है, ठीक है। सो अगर आप नोटबुक कभी प्रेजेंट करने बैठे तो आप इस तरीके से भी प्लॉट बना सकते हैं। And now you can increase the font as well, जो हमने वन पॉइंट टू रख देते हैं। सो आई एम होपफुल कि ये अच्छा काम करेगा। And then here you have again the same problem, तो वन तक देखते हैं। Yes, now the legend is here. इसको बोलते हैं लीजेंड, ग्राफ का लीजेंड, यानी कि इसके ऊपर लिखा हुआ है कि क्लास में क्या क्या चल रहा है, और इसका भी टाइटल होता है। तो अगर मैं इसका टाइटल चेंज करना चाहता हूँ, change legend position and title, तो आप वो भी कर सकते हैं। कैसे करेंगे? आप simply P L T dot legend लिख के, लीजेंड लिख के लोकेशन अपर लेफ्ट यानी कि टॉप लेफ्ट हो वो कर सकते हैं, और इसको यहाँ पे क्लास नेम इस तरीके से लिखते हैं। सो you will see कि उसकी पोजीशन भी आप अपने हाथ से कंट्रोल कर सकते हैं और उसका जो क्लास का नेम यानी कि उसका टाइटल है वो भी। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं कहता हूँ upper right, it will be coming like this, ठीक है। अगर मैं कहता हूँ बॉटम राइट तो ये बॉटम राइट यहाँ पे हो जाएगा। मैं यहाँ पे लिखता हूँ बॉटम राइट, तो ये मेरे पास, uh, wait, something is wrong, lower right होगा, बॉटम नहीं होगा, lower right, yes it was lower right. So ये हमें इस तरीके से फिर हमारे पास प्लॉट आ जाएगा। So it's up to you how you want to do the things, लेकिन अगर आपको पता है ना आपने क्या करना है, so everything is very handy for you. अब अगर, अगर आप गौर करें तो मेल है फीमेल है, ठीक है, ये मेल के तीन है, ये फीमेल के तीन है, तो हमने दो लेवल पे कैटेगराइज कर दिया, मेल फीमेल, और फिर हमने क्लास नेम की बेस पे कर दिया। अब एक और काम करते हैं, यहाँ पे जो हमने स्कैटर प्लॉट बनाया था ना, इसको थोड़ा सा पंगा लेके मैं आपको एक और चीज़ सिखाता हूँ। आपके पास ये प्लॉट आ गया मेल और फीमेल की बेस पे, एज आ गया और यहाँ पे फेयर आ गया, ठीक है। अगर मैं चाहूँ तो इसको बबल प्लॉट में कन्वर्ट कर सकता हूँ। कैसे? अगर मैं इसको साइज इक्वल टू एक साइज की कमांड लगाऊं और उसको इक्वल टू एज कर दूं, इसका मतलब ये होगा कि जो साइज ऑफ प्लॉट है ना, ये वाला, ये एज के साथ बड़ा होता जाएगा, ठीक है। और अगर आप गौर करें हमारे पास यहाँ पे सेक्स मेल फीमेल और एज भी एक हमारे पास कॉलम आ चुका है कि जब किसी की एज कम है तब डिफरेंट चीज़ होगी। मैं यहाँ पे इसको बल्कि सोलह बाय, अ, छः कर देता हूँ just to make it bigger. अब आप गौर करें तो अभी साइज़ का एक कॉलम आया स्कैटर प्लॉट में कि जितना साइज़ किसी चीज़ का बड़ा होता जाएगा, यानी कि एज की बेस पे जितनी एज ज़्यादा होगी उतना एज का सर्कल बड़ा हो जाएगा, जितनी एज कम होगी उतना पॉइंट छोटा होगा, यानी कि बच्चों के जो पॉइंट्स हैं वो छोटे होंगे और जो बड़ों के वो ज़्या-, ज़्यादा होंगे। अगर मैं इसी को एज की बजाय फेयर पे कर देता हूँ, यानी कि जिसने जितना किराया दिया है ना उस हिसाब से पॉइंट हो जाएंगे। लुक, अब आप गौर करें नीचे से ऊपर को साइज़ बढ़ रहा है, ये वाला पॉइंट ज़्यादा साइज़ वाला, ये वाला पॉइंट कम साइज़ वाला। So this is how you can also define the bubble of your data set. Size का कॉलम भी उसमें आ जाएगा और आप जो है वो कलर के कॉलम को भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप एक ही प्लॉट में कितनी डायमेंशन में जा सकते हैं, you have an idea based on the plot type कि आप डिफरेंट डायमेंशंस में इजीली मूव कर सकते हैं। अच्छा, एक और प्लॉट टाइप मैं आपको यहीं पे दिखाता हूँ। मैं इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पे इसे पेस्ट करता हूँ। ये जो मैंने बॉक्स लिखा है ना, बॉक्स प्लॉट, इसके आगे ई और एन लगा दूंगा। This is called box and plot. Simple look, समझ आई बात की? ये जो है सीढ़ियाँ टाइप बन जाएंगी, यानी कि ये first quartile and third quartile है। फिर उसके बाद जिस कैटेगरी वाइज डेटा डिफ्रेंशिएट हो रहा है, हमारे पास विस्कर्स थे ना यहाँ पे, इसने विस्कर्स को भी based on the data points वहाँ पे प्रिंट कर दिया। यानी कि यहाँ पे ज़्यादा वैल्यूज़ आती हैं तो वो यहाँ पे ज़्यादा चौड़ा है, यहाँ पे थोड़ी सी कम है ये कम चौड़ा है, यहाँ पे बिल्कुल कम है तो ये उससे भी कम चौड़ा। लेकिन ऑन द अदर साइड अगर आप देखें तो हमारे पास आउटलायर जो हैं वो और भी डिफरेंट हो जाएंगे, ठीक है। तो हमारे पास कुछ इस तरीके से डेटा आ जाएगा और आपने सिर्फ वेरिएबल चेंज करने हैं और उनको अपनी मर्जी से देखते जाना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे जो मैंने गलती की है, एक्स पे हमने रख दिया था एक हमने चीज़ नहीं यहाँ पे लिखी, एक्स पे आ गया सेक्स यानी कि जेंडर लिख देते हैं, जेंडर, और वाई पे आ गया हमारे पास एज। ये हमने चीज़ नहीं यहाँ पे देखी, तो हमें लेबल्स को भी देखना होता है। तो टाइटल इसका रखेंगे box plot, box plot of gender versus gen, uh, box plot of age based on gender and class name of passengers, ठीक है। तो हमने ये भी चीज़ें चेंज करनी है ताकि टाइटल जो है हमारे पास वो भी उसी तरीके से आए जिस तरीके से हमारा प्लॉट बना हुआ है। ये ना हो कि टाइटल कुछ और हो और नीचे कुछ और शो हो रहा हो, ठीक है। ये बॉक्स प्लॉट है और नीचे वाला हमारे पास बॉक्सन प्लॉट है। So you always need to give the right name to each axis, ठीक है। तो इन चीज़ों को मद्देनज़र रखना है। अब अक्सर औकात ये भी होता है कि आप इन टिक्स को भी चेंज करना चाहते हैं। रिमेंबर हमने इनको बोला था एक्स टिक्स, ठीक है। सो अगर हम इनको चेंज करना चाहें तो हम कैसे करेंगे, उसके लिए हम क्या करते हैं, मैं यहाँ पे लिखता हूँ change the X tick labels. Simply आप क्या करेंगे, आपके पास जो एक्स टिक्स है उनके लेबल्स को आप चेंज कर सकते हैं बाय यूजिंग पी एल टी। और अगर आप एक्स लेबल चेंज करना चाहें तो आपको पता है कि आप यहाँ पे जेंडर को यूज़ करेंगे या आप एज को यूज़ कर सकते हैं। अब ज़ाहिर बात है अक्सर औकात अगर आपको कुछ नहीं पता कि हमने किस तरीके से इन लेबल्स को चेंज करना है या x, uh, the x ticks name, तो आप सिंपली क्या कर सकते हैं, आप ऑनलाइन भी जाके इसे देख सकते हैं या आप खुद से भी ट्राई कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ पी एल टी डॉट, अब आप चेक करें यहाँ पे ये सारी ऑप्शन है, ठीक है। पी एल टी के बाद क्या आता है, हमने ऊपर लिखा था legend, Y axis, X axis, तो मैं यहाँ पे एक्स लिखता हूँ। एक्स लिखने के बाद एक्स लिमिट भी है मेरे पास, एक्स स्केल भी और एक्स टिक्स भी। मैं एक्स टिक्स पे क्लिक करता हूँ। जैसे मैं एक्स टिक्स पे क्लिक करता हूँ, now I will open the bracket. Bracket के अंदर उन्होंने बताया हुआ है कि आप किस तरीके से लेबल्स को चेंज कर सकते हैं या उनकी सीक्वेंस को भी चेंज कर सकते हैं। So you can actually play with this, ठीक है। सो ये आप अगर गौर करें तो हर चीज़ यहाँ पे दी हुई है, just need to remember that. अब अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ फॉर एग्जाम्पल, uh, ब्रैकेट ओपन करता हूँ और मैं यहाँ पे लिखता हूँ जस्ट फॉर स्टिक्स, और यहाँ पे हम लिखते हैं, बल्कि लेबल्स लिखता हूँ, labels equal to sequence of strings हमने देनी है। तो मैं यहाँ पे सीक्वेंस ऑफ स्ट्रिंग्स दे देते हैं। मैं पहले को कह देता हूँ male comma female. Let's see अगर ये चेंज होता है। Error as I was expecting, ticks minor, ticks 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 ticks, labels can set without setting ticks. मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, और जैसा कि आप देख रहे हैं कि मुझे भी याद नहीं है कि किस तरीके से इसको चेक करना है, but I will show you कि अगर मैं भूल जाऊं तो मैं क्या करता हूँ। अब चेक करें, यहाँ पे टिक्स बताया ज़ीरो एंड वन है, लेबल्स बताएं ये हो गए। लेट्स सी ये हमारे पास अब काम करता है कि नहीं। एंड here you go, उसके मैंने स्पेलिंग कैपिटलाइज कर दिया मेल वर्सेस फीमेल। तो ऑब्वियसली पहले भी यही था, अगर आप गौर करें मेल वर्सेस फीमेल, लेकिन अब मैंने यहाँ पे उसको ज़ीरो और वन टिक्स दे के उनके लेबल चेंज कर दिए, ठीक है। तो आप इस तरीके से लेबल्स भी चेंज कर सकते हैं, उनको रोटेट भी कर सकते हैं। And then you can also do some other shifts. For example यहाँ पे आई थिंक सो एंगल है, ओके नहीं एंगल नहीं है, रोटेट नॉट रोटेट रोटेट, हाँ हाँ, so X ticks are fine, rotate X ticks labels by 45 degree. Okay, yes, simple X tick rotation, yes, rotation copy करता हूँ मैं और यहाँ पे ही रोटेशन दे देते हैं। Let's see if it works, otherwise इसको कमेंट आउट करेंगे। यस, नाउ यू सी कि इसको रोटेट कर दिया गया है। अगर आप चेक करें तो 45 डिग्री मैंने बोला था तो ये 45 डिग्री पे हो गया। सिर्फ रोटेशन की कमांड लगानी है, 90 पे करना है तो आप 90 पे भी कर सकते हैं, समथिंग लाइक दिस। तो समटाइम्स आपके पास इतने ज़्यादा एक्स टिक्स होते हैं, you have to rotate them. अगर नहीं करना तो ज़ीरो लिखते हैं सिंपली, तो ये सिंपल सीधे सीधे रहेंगे। So you can actually work with this a lot, और आप अपनी मर्जी से स्टाइल जो है वो चेंज कर सकते हैं। मैं यहाँ से वाइट ग्रिड अगर इसको करूँगा, यू विल सी कि ये ऑटोमेटिकली इनर साइड जो है वो वाइट ग्रिड हो जाएगी और आपके पास इस तरीके से ये पूरे की पूरी जो प्लेन स्टाइल है वो आ जाएगा। लेकिन there are many styles as well. Style के अंदर अगर आप जाएँ तो आप बहुत कुछ कर सकते हैं, वाइट ग्रिड कर सकते हैं, डार्क ग्रिड था, इसके बाद प्लेन था, there are many styles out there. तो मैं इसको डार्क ग्रिड अभी के लिए रहने देता हूँ ताकि आपके पास कुछ इस तरीके से अच्छे अच्छे प्लॉट्स जो हैं वो बन के आते रहें। तो ये तो हो गया बॉक्स एंड प्लॉट। इसके अलावा आप सेम प्लॉट को प्लॉटली के थ्रू भी बना सकते हैं, जो मैंने आपको पहले भी कहा था, ठीक है। उसके लिए आप क्या करेंगे, make scatter plot with Plotly. मैंने आपको सिंपली ये इस वजह से बता रहा हूँ कि यहाँ पे बनाने का और प्लॉटली में बनाने का क्या फ़ायदा है, ठीक है। आप सबसे पहले import Plotly as P X करेंगे, Plotly dot express as P X. इसके बाद फिगर इज इक्वल टू, आप यहाँ पे simply P X dot scatter, scatter के बाद आप ब्रैकेट ओपन करेंगे, डेटा नहीं लिखेंगे, सिंपली डी एफ लिख देंगे, X is equal to age, वही चीज़ें सारी, y is equal to fare, और इसको मैं रन करता हूँ। ये अभी बनेगा नहीं because we have to say fig dot show.
ये मेरे पास प्लॉटली का प्लॉट आ जाएगा। और यहाँ पे मैंने कल भी आपको बताया था कलर इज़ इक्वल टू हम सेक्स करेंगे तो यहाँ पे कलर इसका इस तरीके से आ जाएगा। This is how you can create the plots of Plotly. अब अगर मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करता हूँ, अब दोबारा से इस प्लॉट को बनाता हूँ, यू विल सी कि प्लॉटली ऑटोमेटिकली उसको फेच करके एक विड्थ में ले आती है। So that's the best part about Plotly, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ आ गई होगी प्लॉटली का फ़ायदा क्या है। आप हर एक बॉक्स पे जाके क्लिक करके देख सकते हैं कि ये मेल है, फीमेल है, क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा, ठीक है। सो ये प्लॉटली के ऊपर भी हम बात करेंगे, but for now we are usually talking on, uh, जो हमारा प्लॉट है बेसिकली, uh, Seaborn के ऊपर, ठीक है। प्लॉटली मैंने इस वजह से बताया because we are going to do that in later stages. अभी के लिए मैं इसे यहाँ पे डिलीट करता हूँ। प्लॉटली में हमारे पास इंटरेक्शन आ जाते हैं। अब अगला प्लॉट जो है हमारे पास बॉक्स एंड प्लॉट भी हमने बना लिया। अब हम बनाते हैं bar plot, bar plot using Seaborn. तो आप देखिएगा अब हमने कैसे बार प्लॉट बनाना है। मैं सिंपली इसी को सारे को कॉपी करके ना इसी को मॉडिफाई करूँगा बार प्लॉट के लिए, ठीक है। सबसे पहले जी हमारे पास बार प्लॉट हमने बनाना है। डार्क ग्रिड में फॉन्ट स्केल वही रहने दें, फिग साइज भी वही रहने दें, पैलेट भी वही रहने दें। यहाँ पे हम लिखेंगे बार प्लॉट, ठीक है। डेटा हमारा डी एफ है, एक्स पे सेक्स है, वाई पे एज है, ह्यू हमारा क्लास है और पैलेट ये है। लेट्स सी, इसको मैं कह देता हूँ bar plot of age based on this, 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 male, female, rotation this, click, enter this, here you go. तो बजाय इसके कि जो हमारे पास पहले बॉक्स प्लॉट आ रहा था दिस वन, जिसके अंदर पूरे डेटा की इंफॉर्मेशन थी, बाहर में सिर्फ और सिर्फ एवरेज ऑफ ईच पॉइंट और उनका स्टैंडर्ड एरर या स्टैंडर्ड डेविएशन आ रहा है। तो सिर्फ मैंने एक चेंज की बार की, तो अगर हमारे पास एक्स पे कैटेगोरिकल है, वाई पे न्यूमेरिक है, तो हम बार प्लॉट भी बना सकते हैं, बॉक्स प्लॉट भी बना सकते हैं और उनको उसी तरीके से ग्रुपिंग भी उनकी कर सकते हैं जो हमने पहले की थी। सो इट्स दैट सिंपल, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अगर आप देखें add caps to error bars, तो आप उनकी कैप्स भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। और ये आप पे डिपेंड करता है कि एरर बार किस तरीके से आप उनकी कैप्स लगाना चाहेंगे। यूजुअली कैप साइज आप वहीं पे दे सकते हैं जो एरर बार के अंदर दिया हुआ है। For example something like this, I think so it should work. No, it didn't work. Let me see, दोबारा से देखते हैं। It worked but in different way. और P L T dot error bar x zero one, okay, Y error bar two और थ्री पे लग रही है, ये ज़ीरो और वन पे है, टू और थ्री पे है, वाई टू और three. Okay, so we have to just, uh, find a define line to add error bars, और उसके लिए P L T dot error bar को भी हम यूज़ कर सकते हैं और वहाँ पे एरर कैप साइज जो है हम दे सकते हैं। बट आई वुड से कि यहाँ पे सिंपली कैप साइज अगर मैं दूँ and then let's see, Hmm, I knew it. Error bar को अभी के लिए आप रहने दें, इसको मैं आपको मीन जब हम कैलकुलेट करेंगे स्टैटिस्टिक्स में तब मैं आपको समझाऊंगा, but for now automatic error bar जो लगे हैं that's fine. I think so we can add caps of error bar और कैप साइज़ यहीं पे दे सकते हैं बार प्लॉट के अंदर, but I don't exactly remember. Cap size is equal to 0.5, yes यहीं पे दे सकते हैं। तो पॉइंट वन का कैप साइज़ आप देख सकते हैं, कैप साइज़ यही है, एरर बार्स अब खूबसूरत लग रही हैं, ठीक है। So you can do the same thing here, cap size आप यहीं पे दे दें तो आपके पास बार प्लॉट बन जाएगा, बड़ा आला किस्म का। आपको कलर नहीं अच्छे लग रहे, आपको कोई और कलर चाहिए तो आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं and then you can plot those colours into your data set. Okay जी, तो ये बार प्लॉट हो गया। एंड इसी तरीके से अगर आप seaborn की लाइब्रेरी पे जाएं, जो मैंने आपको पहले बताया, इनकी गैलरी में जाएं, you can draw a lot of types of different plots जो यहाँ पे ऑलरेडी दिए हुए हैं। फॉर एग्जांपल बार प्लॉट है, लाइन प्लॉट है आपके पास, and then you have different kinds of other plots जिसके अंदर स्कैटर प्लॉट भी है, पाई चार्ट भी आ जाता है, बबल चार्ट भी है, हीट मैप भी आ जाता है, and then there are many plots there. तो आप वो सारा काम यहाँ से कर सकते हैं। यानी कि मैं अगर चाहूँ वायलन प्लॉट बनाना तो मैंने कुछ नहीं करना, ये सारे का सारा कोड उठाना है, क्योंकि सेम बॉक्स प्लॉट और वायलन प्लॉट एक ही जगह पे बन सकते हैं। मैं यहाँ पे वायलन लिखूंगा, बार की जगह पे आप देखिएगा violin plot, and it should work fine. Pay collection good cap size, हाँ कैप साइज नहीं आता वायलन के ऊपर। Here you go, तो ये वायलन प्लॉट बन गया। सो सेम वही चीज़ है, लेकिन वायलन प्लॉट क्या है, आपको डिस्ट्रीब्यूशन और भी अच्छी तरीके से दिखाता है। जहाँ पे ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूशन है वहाँ पे ज़्यादा होगी, जहाँ पे कम है तो उस पर कम होगी। वायलन आपने देखा है ना, वो इंस्ट्रूमेंट होता है जो अपनी चिन के नीचे रख के प्ले किया जाता है। So this is something like this. अब आपने seaborn के ऊपर अपना भी काम करना है और प्लॉट्स बनाने हैं। ये सारी की सारी नोटबुक आपको अभी जो है वो फेच करके मैं दे दूंगा, अभी आपके पास गिटहब के ऊपर ये अपलोड होने वाली है। तो प्लीज़ इस नोटबुक को देखें और अपनी असाइनमेंट कंप्लीट करें बिफोर टुमारो। और यहीं पे आज का लेक्चर मैं फिनिश करता हूँ। अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें, और आज का लेक्चर में आपने क्या सीखा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।